गाइस 2022 का नवंबर चल रहा है और इस टाइम तक जो कैमरास लॉंच होने थे हो चुके हैं मुझे नहीं लगता दिसंबर में कोई कैमरा लॉंच होगा जो 50 से 60,000 की बजट रेंज में आएगा तो इस वीडियो में मैंने कुछ 5 कैमरास को जो है शॉट लिस करा जो 2022 में बहु बहुत ही बड़ी है वो वेल्ली फोर मनी प्रोड़क्ट रहे है अब यह कौन से 5 कैमरास है आए देखते हैं आज की वीडियो में तो सबसे पहला कैमरा जो मेरे को बेस्ट बजट कैमरा लगा 2022 में वो है कैनन का M50 Mark II अब यह क्यों है गाइस मैं आपको प्रेक्टिकली कैमरास बेस्ट की है तो कैनन का M50 Mark II एक ऐसा कैमरा जो फोटो और वीडियो जोनों में बेस्ट और इसका जो प्राइस सेग्मेंट है बहुत कमाल के देखिए गाइस हमें 50-60,000 की प्राइस रेंज में M50 Mark II जो मिलता है इसकी फोटोस क्वालिटी बहुत बढ़ी है वीडिय प्राइस का पूरा experience मिलता है और सबसे बेस्ट चीज गाइस इसमें flip screen है जो की बहुत काम आते है वीडियो performance के लिए तो जो लोग वीडियो शूट ज्यादा करते है content creation करते है vloggers है YouTube पे वीडियो बनाते है उनके लिए camera good to go है बहुत ही बढ़िया ये perform करता है चाहे आपको 4K वीडियो शूट करने हूं या फिर full HD लेकिन 4K वीडियो में crop करेगा बट full HD में बहुत अच्छी वीडियो इसमें मना सकते है और दूसरी चीज इस camera की जो मेरे को best लगी वो है EF lenses का support mount लगा कर देखूगा इस आप सब जानते होंगे आज कल lenses बहुत जादा महंगी आते या EF lenses में बहुत अच्छे अच्छे lenses है सारे हम इसके साथ यूज कर सकते हैं तो जो लोग 50-60,000 पर खर्च कर रहे हैं मुझे यह लगता है वो practically बहुत महंगा lens लेना पसंद करेंगे वो भी वही lens लेना पसंद करेंगे जो बहुत सही बचट में आता हों तो guys जितने भी E camera best at touch screen है mirrorless camera है और पूरी screen पर guys हमें focus points मिलता है focusing में कोई भी दिक्कत निया चाहे है आप इससे photography करें वीडियोग्राफी करें दोनों में best काम करता है और एक चीज मेरे को इस camera की सबसे अच्छी है लगी guys इस budget में दूसरे brand में अगर हम जाए जैसे कि Nikon है उसमें Z30 आता है उसमें guys viewfinder ही नहीं है वो सिरफ वीडियो में अच्छा है इसमें guys आपको viewfinder मिलता है वो भी electronic बाकी flip out LCD screen तो है जो touch control के साथ काम करते तो guys पूरा all-in-one camera आपको एक budget segment में Canon का M50 Mark II मिलता है that's why मेरे को यह practically बढ़िया लगा और मैं इसे बहुत time से use कर रहो आप बहुत सारी मे recommend करना चाहूँगा best budget segment में वो एक DSLR जो लोग DSLR को पसंद करते हैं जो DSLR purchase करना चाते हैं वो Canon का 200D Mark II इसी brand का 200D Mark II purchase कर सकते हैं और 200D Mark II में guys हमें सारी चीज़े मिलते हैं मतलब flip out screen है touch screen है अच्छी photography कर सकते हैं 4K वीडियो है सारी आपको जो है बढ़िया बढ़िया चीज इसे guys मैंने खुद experience करें मैंने दोनों cameras का hands-on review और test भी कर रहा है link आपको नीचे description box में मिल जाएगा उस video में आप देख सकते हैं कि 200D Mark II कैसे perform करते हैं क्यों यह best है तो guys चाहे बातो photography कि आपको 200D Mark II बहुत अच्छा DSLR segment में camera देखने को मिलता है और same guys जैसे कि मैंने आपक जो lenses सब ही उस पे लग जाते हैं तो आपको कोई भी adapter पे पैसा लगाने की need नहीं है but only difference Canon M50 Mark II 200D Mark II में है कि वो एक DSLR है और M50 Mark II जो है mirrorless camera है तो जो लोग DSLR को पसंद करते हैं DSLR वाले segment में जा सकते है mirrorless को पसंद करते है mirrorless में जा सकते हैं लेकिन दोनों ही अपनी जगा best ह बट दोनों camera में से अगर मैं यह बताओं कि मैं कौन सा camera किसीज के लिए prefer करूँगा तो मैं guys वीडियो के लिए चूज करूँगा Canon M50 Mark II और photos के लिए चूज करूँगा Canon 200D Mark II थर्ड camera guys जो मैं आपको बताने वालो यह एक ऐसा camera है जो उन लोगों को टारेट करता है जो premium segment का camera खरिदना चाहते है लेकिन जादा पैसा नहीं लगाना चाहते है तो Fujifilm का X-T200 ऐसा camera जो आपको 50-60,000 की price range में मिल जाएगा top of the line brand है बहुत बढ़िया ब्रेंड है Fujifilm और specially टारेट करता है फ्रोग्राफर्स को क्योंकि इन camera's की color size बहुत अच्छी होती है तो जो लोग guys एक premium brand में जाना चाहते है अच्छी quality के lenses यूज करना चाहते है कुछ out of the box camera लेना चाहते है कि अगर आप हाथ में पंगड़े जो color science है जो HDR range है जो overall quality है बहुत कमाल कि है Fujifilm के X-T200 की लेकिन only drawback ही है कि अगर आप long term में देखे तो गाइस Fujifilm के lenses expensive हाते हैं जैसी कि मैं आप सबी को अपनी बाकी वीडियो में भी बताते हैं तो Fujifilm के जो lenses हो बहुत expensive होते हैं तो इस बात का आप ध्यान रखे अगर आपका kit lens से सारा काम हो सकता आपका अभी-कभी photography करते हैं तो Fujifilm का X-T200 ले सकते हैं लेकिन guys अगर आप इस purpose से camera ले रहे हैं कि आपको आगे बहुत सारे lenses भी purchase करने हैं तो Fujifilm X-T200 जो है इसके lenses आपको थोड़े से expensive देखने को मिलेंगे as compared to Canon बाकि design बहुत अच्छा है Fuj Fujifilm X-T200 में भी आपको flip out screen मिलेगी बहुत अच्छा user interface है थोड़ा सा starting में दिक्कत होगी समझने में लेकिन उसके बाद guys आप used to हो जेंगे और अच्छी photos इस camera से निकाल सकते हैं 2022 में काफी अच्छा इस camera का भी response रहा है अब next camera जो मैं recommend करने वाला हुए इसी साल आया था June में और यह बहुत अच्छा perform कर रहा है content creation के मामले में तो Nikon का जो भी आप कहना चाहिए Z30 बहुत अच्छा camera है content creators के लिए photographers के लिए मैं बिल्कुल recommend नहीं करूँगा क्यूंकि इस camera में viewfinder नहीं है तो अगर आप photography करते हैं और आपको viewfinder का काम बहुत होते है तो guys आप Z30 बिल आप से बनाया video production में बहुत बढ़िया काम कर सकता है और Nikon का one of the best budget camera Nikon Z30 है और इस camera की सबसे अच्छी बात मेरे को यह लगी कि इसके अंदर full HD video में 30 minutes की कोई limitation नहीं है अगर आप 30 minutes से उपर की video बनाना चाहते है Nikon Z30 में बना सकते है चाहे आपको 40 minutes की बनानी हो 50 की बनानी कर सकते है YouTube videos, Reels कोई भी इस तरह का काम करते है जहां पर आपको content create करना है guys आप Nikon Z30 ले सकते है बहुत ही बढ़िया जो है camera 4K है autofocus भी अच्छा है और overall जो technology है future proof camera है इसकी video performance guys Nikon के D3500 या फिर D5600 जैसी नहीं है कि focus lag कर रहो या फिर कोई भी दिखकर तो बहुत अच्छे से यह camera video performance देता है और Nikon के Z30 का लेने का एक फैदा यह भी है कि आपको जितने भी lenses मिलेंगे Z series के latest lenses मिलेंगे तो जो भी आप product Nikon का लेंगे कोई भी lenses है कोई भी आप accessory है तो आपको guys latest technology की मिलेगी जो इस camera के साथ compatible होगी चलिए अब चलते है next camera की तरफ जो मेरे को personally बहुत अच्छा लगया और मैं सोच रहो हूँ इसकी मैं एक review video भी लाव special आप बताना नीचे comment करके कि आपको Sony के ZV-E10 की review video चाहिए मैं आपको testing करके दिखाऊ हूँ इस camera की अगर आपको ऐसी video चाहिए तो guys नीचे comment जरूर करें तो Nikon का ZV-E10 बहुत ही बढ़िया camera है content creators के लिए या फिर उन लोगों के लिए जो videos को बहुत जादा शूट करते हैं फ्रोगराफर्स के लिए भी ठिक्ठा camera लेकिन videographer या फिर content creator को जो है यह जादा टारेट करता है क्योंकि guys इसके अंदर कुछ features ऐसे हैं जो बहुत जादा काम के content creator के point of view से जैसे की guys ZV-E10 में focus tracking बहुत कम सकते हैं जैसी आप camera क्या के product लाएंगे वह अपने इसको highlight कर लेगा अपने इसको focus कर लेगा जैसी हटाएंगे आपके उपर focus आजेगा और जो transition हो बहुत smooth है इस चीज को बहुत अच्छे से उन्होंने जो है camera में indulge किया and second thing guys जो भी लोग reels किया फिर youtube shots बनाते हैं और slow motion videos बहुत जादा डालते हैं तो guys वो ZV-E10 में बहुत अच्छा slow motion कर सकते हैं इसमें slow motion का बहुत बढ़िया feature है बाकी blurry background, अच्छी crisp sound, overall 4K video quality and nice colors के साथ आपको Sony ZV-E10 videos में quality दे सकता है और Sony के ZV-E10 की एक खास बात ही है कि आप इससे low light videography या फिर cinematography बहुत अच्छी कर सकते ह अगर आप लेते हैं तो आपको इसके lenses बहुत महँए देखने को मिलेंगे, Sony के सभी lenses बहुत महँए हैं और lenses guys इसलिए महँए होते हैं क्योंकि उनके इंदर जो quality होते हैं जो glasses होते हैं बहुत ज़ादा premium quality के बहुत ज़ादा polished होते हैं जिसकी वज़े से उसकी cost काफी ज़ा साइसे कर सके, content creation साइसे कर सके, इसी तरह से इसका designer है, लेकिन इसके इंदर जो mic लगा है, वो बहुत अच्छी crisp sound record कर सकते हैं, यानि कि आपको external mic लगाने की काफी हद तक नहीं पड़ेगी, और गईस उसके साथ आपको wind fur भी देखने को मिलता है, जिससे आप wind reduction कर सकते हैं, तो Sony का ZV10 भी एक बहुत बढ़िया option है, जिनका budget थोड़ा सा अच्छा है और जो इसके lenses को effort कर सकते हैं, तो यह 5 cameras जो है मेरको best लगे, 2022 में पैस होगी हिसाब से, इससे अच्छे और भी cameras आते हैं, लेकिन वो और मेहंगी होते जाते हैं, 60, 70, 80,000 के आते हैं, 80,000, 90,000 जैस लगे तो वीडियो को like and channel को subscribe जरूर करें, मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में और सभी cameras के link आपको नीचे description में मिल जाएंगे, आप वहाँ से उनकी और भी जानकारी ले सकते हैं